Good morning friends, welcome back to my channel. तो आज राहुल जी बना रहे हैं हमारे लिए अनार का फ्रेश juice. कब तक बनेगा राहुल जी?
10 मिनट लगेंगे कम से कम।
10 मिनट लगेंगे। हाँ, ग्रीन juice तो हमने ले लिया है। ग्रीन juice के बाद में अनार का juice लेना है, पर थोड़ी सी भूख लगी थी तो सोचा एक बनाना ले लेते हैं। तो बनाना लेने के बाद में अनार का juice भी बन रहा है तो वो लेंगे।
ठीक है।
तो अभी मानसून का वक्त है, पर अभी बहुत अच्छे फ्रेश अनार आए हुए हैं, तो राहुल जी लेकर आ गए हैं बहुत अच्छे एकदम रेड रेड से अनार, जो juice बनने वाला है बना रहे हैं राहुल जी, और हम वेट कर रहे हैं जल्द से जल्द बनाए और फिर हमें पिलाए। हाँ राहुल जी,
हाँ, बस बन रहा है, 10 मिनट बन जाएगा।
हाँ बनाइए।
10 मिनट पिलाते हैं आपको।
और फ्रेंड्स, अनार का जो juice होता है वो है ना हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा होता है, क्लींजिंग का काम करता है। मैं NDS से 1.5 साल से जुड़ी हुई हूँ फ्रेंड्स, और पहले मेरी हेल्थ बहुत ज़्यादा थी, तकरीबन 65-66 के अराउंड थी। उसके बाद मैंने NDS join किया। जो हमारे ग्रुप के मेंबर थे इद्रीस भाई, उन्होंने हमें ये सजेशन दिया था। मैं, गोपी भैया, मेरे जीजा जी, हम सब इससे जुड़े हुए हैं और हम सबको बहुत ही बेनिफिट मिला। हमारे वेट भी कम हुआ। बहुत ही मशक्क़त की थी इस चीज़ के लिए, वेट के लिए। बहुत सालों से मैं वेट कम करना चाहती थी आफ्टर डिलीवरी, पर हो ही नहीं रहा था। जिम ज्वाइन किए, योगा, कार्डियो खूब किया, पर उससे कोई फ़र्क नहीं हुआ। फिर हमने NDS join किया, न्यू डाइट सिस्टम। NDS की जर्नी स्टार्ट की थी तब मेरा वेट था 65-66, और अब 1.5 साल हो चुका है मुझे NDS follow करते हुए, और अब मेरा वेट है 45 के पास है। 45 के पास मेरा वेट हो चुका है। और अब वेट कम तो नहीं करना है, मगर कुछ इंटरनली प्रॉब्लम है स्टमक में, जो उसके लिए बस मैं ये जर्नी कंटिन्यू रख रही हूँ और juice पर ही हूँ। एक वक्त एक टाइम हम खाना खाते हैं, शाम के वक्त पका हुआ खाना खाते हैं, पका भोजन, और वो भी बस अब उसको भी नहीं लेना है हमको, अपक्व ही लेना है। तो ये राहुल जी स्टार्ट कर दिया है juice बनाना।
तो लीजिए, अब ये बन गया हमारा juice.
Juice बन गया, इसको छानते हैं और छान के निकालते हैं।
हाँ, तो ये है छन्नी जिसमें हमारा juice ये छनने वाला है, ये देखिए।
ये बिल्कुल नेचुरल juice है, अंदर कुछ मिलाया नहीं, सिर्फ पानी मिलाया है और पानी भी नेचुरली होता है।
हाँ, और बहुत टेस्टी बनता है फ्रेंड्स, आप भी ट्राई कीजिएगा, बहुत अच्छा बनता है। 2 मिनट में तैयार हो जाता है हमारा healthyjuice. 3 अनार में से 2 ग्लास juice बन चुका है, एक बड़ा मग भर के और एक ये छोटी ग्लास। जो ये छोटी ग्लास है वो लेंगे राहुल जी और ये जो बड़ा मग है वो मैं लेने वाली हूँ। फ्रेंड्स, फ्रेश फ्रेश अनार का juice राहुल जी ने बना दिया है और हम पी के बताते हैं कैसा है इसका टेस्ट। बहुत ही स्वादिष्ट है फ्रेंड्स, आप भी ट्राई कीजिएगा अनार का juice, बहुत ही मस्त बना है।